आपको क्या कुछ खास देखने मिल जाता है अब जितने भी लोग अभी इस वीडियो को छोड़ कर जाने वाले होना तयार उन लोगों को बता दू कि आज के इस वीडियो में आपको एक और बहुत खास चीज़ बताने वाला हूँ जो है ColorOS 7.1 की डीटेल्स कि आखिर भाई OPPO F11 and F11 Pro Devices में 7.1 कब तक आपको देखने मिल जाएगा स्टाट करते हैं सबसे पहला आप देख सकते हों आप पर ये C.25 का अपडेट आपको देखने मिल गया है जो कि डाउनलोड पर लगा हुआ है Learn More पर क्लिक करकर हम जाते हैं Features पर और यहाँ पर काफी कमाल के आपको दो तीन चीज़े देखने मिल जाती है First of all कुछ system improvements हैं जैसे कि आपका fingerprint unlock जो कि slow काम कर रहा था अब वो थोड़ा सा और fast and durable हो गया है Second चीज़ जो कि है improved system stability जिसमें आपको 3-4 improvements देखने मिल जाते हैं First of all आपको जो system है उसमें आपको UI difference देखने मिलेगा जैसे कि जब आप app drawer वगरा को use कर रहे थे So वो बीच बीच में lag हो रहा था वो lags अब यहाँ पर sort कर दिये गए हैं साथी साथ में एक और बहुत बड़ा system improvement भी हुआ है जो कि है dark mode से related क्योंकि जब आप dark mode को use कर रहे थे So आपको dark mode में एक normal सा feature जो होता है जिसे कि कुछ third party applications में काम नहीं करता वो चीज अब यहाँ पर beta face से सीधा stable face में आ जाएगी यहाँ पर आपको देखने में एक dark mode for third party applications जैसे कि अब यहाँ पर beta लिखा हुआ है अब यहाँ पर beta की नहीं लिखा आएगा मतलब यह एक official stable आप use कर पाओगे अगर another applications में भी अब यह update है इसको मैंने download पर लगा दिया है और यह download हो चुका है अब simply update now पर click करके मैं इसको update कर लूँगा and update करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि आखिरी update कैसा है so guys मेरा phone जो है finally update होकर वापस चालू हो चुका है switch off होकर on हो चुका है and सबसे पहला major improvement मैंने देखा app drawer के अंदर जैसे आप देख सकते हो मैं app drawer को यहाँ पर use कर रहा हूँ कहीं पर भी lag मुझे नहीं देखने मिल रहा है जो की काफी जाधा मस्त बात हो जाती है plus second चीज मैंने improvement देखने मिला कई सारे third party applications में dark mode का जैसे की telegram पे अब यह perfectly work कर रहा है dark mode भाई कोई दिक्कत नहीं आ रहा है plus another applications like whatsapp तो यहाँ पर भी अभी कोई दिक्कत तो वैसे आ नहीं रही है मुझे कोई भी दिक्कत face होगी सो इस पर मैं एक और वीडियो लेकर आऊंगा अब इस update का full review तो मैं यहीं पर आप लोगों को कर देता हूँ छोटे जल्दी जल्दी में कि भाई system जो है वो काफी ज़द अच्छा हो गया जून का आपको इसमें security patch देखने मिल जाता है so finally अब एक thumbs up to this update आपको इस update को कर लेना चाहिए अब जो भी लोग सोच रहे हैं अपडेट को नहीं करूं करूं ना करूं कोई दिक्कत तो नहीं होगी तो यार कोई दिक्कत नहीं हो रही है और ultra system काफी जादा बढ़िया हो गया so इसको जल्दी से जाके update कर लो कोई problem नहीं हो गया आपको इस update से related वाकि ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करके bell icon को तबालो ताकि आने वाले वीडियो को notifications आपको मिल जाए जैसे हम कोई वीडियो upload करते हैं बाकि that's it for today's video I hope you enjoyed and understood it very well I'll meet you in the next one तब तके लिए जाए हिंद वन्दे मात्रूम